दो हफ़्ते में पेट और वज़न कम करने के आसान घरेलू उपाय। पेट पर जमा अतिरिक्त वसा को घटाने के लिए इन आसान और प्रभावकारी उपायों को अवश्य अपनाएँ। थोड़े ही समय में आप फ़र्क महसूस करने लगेंगे। बढ़ा हुआ पेट न केवल देखने में भद्दा लगता है, बल्कि आपको सेहत संबंधी कई परेशानियाँ भी देता है। तो अगर आप भी पेट की अतिरिक्त चर्बी को कम करना चाहते हैं तो इन उपायों को ज़रूर आजमा कर देखें। परंतु यदि आप इन उपायों को पूरी शिद्दत से नहीं निभाएँगे और इन्हें आजमाने में लापरवाही बरतेंगे तो पेट का मोटापा कम नहीं हो पाएगा। इसके अलावा ये भी ध्यान रखें कि अगर आपको कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या है तो किसी भी उपाय को करने से पहले चिकित्सक से सलाह अवश्य ले लें। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। पानी में शहद। मोटापा कम करने के लिए शहद बहुत अच्छा माना जाता है। हल्के गर्म पानी में एक चम्मच शहद मिला लें और आप चाहें तो इसमें कुछ बूंदें नींबू की भी डाल सकते हैं। प्रतिदिन सुबह खाली पेट इसका सेवन करना आपके मोटापे को कम करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। नारियल पानी। अन्य फलों की तुलना में नारियल पानी में ज़्यादा इलेक्ट्रोलाइट्स पाया जाता है। नारियल पानी में अतिरिक्त शर्करा और कई अतिरिक्त कृत्रिम फ्लेवर नहीं पाया जाता है। नारियल पानी पीने से शरीर में फुर्ती आती है और उसमें बिल्कुल भी कैलोरी ना होने के कारण मोटापा नहीं बढ़ता है। पुदीने की चटनी। पुदीने के सेवन में मेटाबॉलिज्म में वृद्धि होती है, जिससे वज़न घटाना आसान हो जाता है। इसके लिए आप पुदीने की ताज़ी हरी पत्तियों की चटनी बनाकर चपाती के साथ सेवन कर सकते हैं। साथ ही पुदीने में मौजूद कुछ फैट्स हमें ऊर्जा देने में सहायक होते हैं। जौ चने की रोटी। अगर आप वज़न घटाना चाहते हैं तो भोजन में गेहूँ के आटे की रोटी की जगह जौ चने के आटे की रोटी को खाना शुरू कर दें। इसके लिए आप चना और जौ का अनुपात 10 व 2 किलो लेकर उसका आटा पिसवा लें और इस आटे की रोटी खाएँ। इससे न केवल आप अतिरिक्त कार्बोहाइड्रेट लेने से बचेंगे, बल्कि आप शरीर में अतिरिक्त कैलोरी भी जमा नहीं होगी। जॉगिंग व मॉर्निंग वॉक। सुबह सुबह जॉगिंग या वॉक करना पेट कम करने के साथ साथ सेहत के लिए भी अच्छा माना जाता है। अगर आपको प्रारंभ में या किसी अन्य कारण से जॉगिंग में समस्या आ रही है तो तेज़ कदमों से टहल भी सकते हैं। अगर आप नियमित रहकर मॉर्निंग वॉक या जॉगिंग करते हैं तो आपको बढ़ते पेट से जल्द छुटकारा मिल सकता है और ये आपको दिन भर ऊर्जावान बनाए रखने के साथ पाचन तंत्र को भी सुधारेगा।
Criss cross exercise. Yoga mat अथवा चटाई पर लेटकर सबसे पहले दोनों हाथों को अपने सिर के पीछे रखिए और धीरे से इस स्थिति में अपने सिर को ऊपर उठा लें। अब पैरों और ज़मीन के बीच 30 डिग्री का अंतर रखते हुए अपने दोनों पैरों को ज़मीन से ऊपर उठा लेंगे। इसके बाद अपने दाहिने पैर को छाती की तरफ लाते हुए अपनी बाईं कोहनी को दाएं घुटने के पास ले जाएंगे। फिर से पहली पोजीशन में आकर यही क्रिया बारी बारी से दोनों पैरों के साथ दोहराएंगे। मोटापा घटाने के लिए सेब के सिरके का सेवन करें। एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका और एक चम्मच नींबू का रस मिलाकर सेवन करें। इनमें मौजूद पेप्टिन फाइबर से पेट को लंबे समय तक भरा होने का एहसास होता है। ये लीवर में जमे फैट को घटाने में मदद करता है। पत्ता गोभी। भोजन में पत्ता गोभी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। इसे उबालकर या सलाद के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। इसमें मौजूद टार्टरिक एसिड शरीर में मौजूद कार्बोहाइड्रेट को वसा में परिवर्तित नहीं होने देता, इसलिए वज़न कम करने में सहायता होती है। अश्वगंधा। अश्वगंधा के दो पत्ते लेकर पेस्ट बना लें। सुबह खाली पेट इसे गर्म पानी के साथ पिएं। अश्वगंधा तनाव के कारण बढ़ने वाले मोटापे में मदद करता है। अत्यधिक तनाव की अवस्था में कोलेस्ट्रॉल नामक हार्मोन अधिक मात्रा में बनता है। इसके कारण भूख अधिक लगती है। शोध के अनुसार अश्वगंधा शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करता है। आंवला। इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो एक उत्तम एंटीऑक्सीडेंट है। ये शरीर में विषाक्त तत्वों को बाहर निकालने में मदद करता है। ये मेटाबॉलिज्म बढ़ाने और कैलोरी बर्न करने में मदद करता है। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। तो इसके साथ ख़त्म होती है हमारी आज की वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.